This news sponsored by Print Mogo, जहां आपको मिलता है all type corporate printing solution like T shirt printing, mug printing, sticker printing इत्यादि। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक को क्लिक करें।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobile News 24 और मैं हूं रूबी नेगी और वक्त हो चुका है midday news का। और मिड डे की सबसे ताजा खबर प्रधानमंत्री को लेकर आ रही है, जहां प्रधानमंत्री मोदी ने तेलंगाना के सी एम के सी आर पर दलितों के अधिकार छीनकर मुस्लिमों को धर्म आधारित बारह प्रतिशत आरक्षण के वादे को लेकर संविधान निर्माता भीमराव अंबेडकर को अपमान करने का आरोप लगाते हुए कहा कि अल्पसंख्यकों को आरक्षण देने का खेल देश के साथ गद्दारी है। उन्होंने कहा कि उच्चतम न्यायालय का आदेश इसकी अनुमति नहीं देता है। और मिड डे की अगली ताजा खबर सर्वोच्च न्यायालय से आ रही है, जहां कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और सोनिया गांधी के नेशनल हेराल्ड केस से संबंधित इनकम टैक्स मामले में सुप्रीम कोर्ट आज अंतिम सुनवाई करेगा। आपको बता दें कि इससे पहले तेरह नवंबर को हुई सुनवाई में कोर्ट ने राहुल और सोनिया गांधी को बड़ा झटका देते हुए आयकर विभाग की ओर से उन्हें जारी नोटिस पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। और मिड डे की अगली ताजा खबर दिग्विजय सिंह को लेकर आ रही है, जहां मध्य प्रदेश के पूर्व सी एम दिग्विजय सिंह राजस्थान में कांग्रेस के लिए प्रचार करेंगे। दिग्विजय सिंह राजस्थान के सी एम वसुंधरा राजे के क्षेत्र झालावाड़ में मोर्चा संभाल रहे हैं। वो सी एम वसुंधरा के गृह जिले में चार सभाएं करेंगे। और मिड डे की अगली ताजा खबर दिल्ली आश्रम से नौ लड़कियों के गायब होने को लेकर खबर आ रही है, जहां राजधानी दिल्ली के दिलशाद गार्डन स्थित संस्कार आश्रम से अचानक नौ लड़कियों के गायब होने का मामला सामने आया है, जिसके बाद से हड़कंप मच गया है। इस बीच दिल्ली महिला आयोग की शिकायत के बाद उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने इस मामले में दो अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया है। वहीं दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति जय हिंद ने इस मामले की जांच क्राइम ब्रांच से कराने की मांग की है। और मिड डे की अगली ताजा खबर बुलंदशहर में हुई घटना को लेकर आ रही है, जहां समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री आजम खान ने बुलंदशहर में हुए गोकशी कांड को लेकर सवाल खड़ा किया है और इस मामले की निष्पक्ष जांच की मांग करते हुए कहा कि गोश्त आखिर कौन लाया, जबकि इस इलाके में अल्पसंख्यक आबादी नहीं है। आपको बता दें कि बीते सोमवार को बुलंदशहर में गोकशी के शक में उपजे उपद्रव में एक पुलिस इंस्पेक्टर सहित दो लोगों की मौत हो गई थी। और मिड डे की अगली ताजा खबर नेशनल हेराल्ड मामले को लेकर आ रही है, जहां प्रवर्तन निदेशालय ने नेशनल हेराल्ड मामले में बड़ी कार्रवाई करते हुए एसोसिएट जर्नल लिमिटेड को पंचकुला में आवंटित जमीन को मनी लॉन्ड्रिंग निरोधक कानून के तहत अस्थायी तौर पर कुर्क कर लिया है। इस बीच कांग्रेस ने इसे दुर्भावना के तहत की गई कार्रवाई करार दिया है। आपको बता दें कि ए जे एल पर सोनिया और राहुल गांधी का नियंत्रण था। और मिड डे की अगली ताजा खबर गौतम गंभीर को लेकर आ रही है, जहां दिल्ली में बढ़ते वायु प्रदूषण को रोक पाने में नाकाम साबित हुई केजरीवाल सरकार पर राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण द्वारा पच्चीस करोड़ रुपए का जुर्माना लगाए जाने को लेकर भारतीय cricketer Gautam Gambhir social media के जरिए आप सरकार और बी जे पी पर निशाना साधते हुए कहा कि जुर्माने की रकम किसके पास से भरी जाएगी, जाहिर है मेरे और आपके जैसे आम टैक्स पेयर के पैसे से भरी जाएगी। इसके साथ ही गंभीर ने यह भी कहा कि काश मेरे पास यह कहने का विकल्प होता कि मेरे टैक्स का पैसा दिल्ली सी एम द्वारा की गई लापरवाही के इस्तेमाल में नहीं होगा। और मिड डे की अगली ताजा खबर चुनाव आयोग से आ रही है, जहां चुनाव आयोग अगले साल लोकसभा चुनाव के साथ आंध्र प्रदेश, ओडिशा, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव करा सकता है। आपको बता दें कि चारों विधानसभाओं का कार्यकाल मई और जून दो हज़ार उन्नीस में समाप्त होगा। ऐसे में सरकार आम चुनाव के साथ ही जम्मू कश्मीर विधानसभा के चुनाव भी एक साथ करा सकता है। और मिड डे की अगली ताजा खबर अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद से आ रही है, जहां यू पी के प्रयागराज में अगले साल होने वाले कुंभ मेले के दौरान पड़ने वाले स्नान पर्वों और उससे एक दिन पहले व बाद में शादी विवाह के आयोजनों पर प्रशासन द्वारा अघोषित पाबंदी पर भड़के अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष नरेंद्र गिरी ने इस मामले की शिकायत प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से करने का फैसला लिया है। और मिड डे की अगली ताजा खबर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया से आ रही है, जहां एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने सरकार की सब्सिडाइज रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम घरेलू उड़ानों को लेकर बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि फरवरी में हिंडन एयरफोर्स स्टेशन से भी अब उड़ान भर सकते हैं। आपको बता दें कि आई ए एफ बेस का सिविल टर्मिनल फरवरी के मध्य तक शुरू हो जाएगा।
तो ये थी midday news की कुछ ताज़ा खबरें और ऐसी ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिए गए नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए ताकि आप भी रह सकें ऐसी ही खबरों से अपडेट।